Hi guys, welcome to Oliveboard. मैं सौरभ, आप सभी लोगों का क्वांट फैकल्टी। गाइस, आज अपन यहाँ पे बात करने वाले हैं SSC CGL 2022 का फॉर्म फिलिंग का प्रोसेस, कैसे आपको भरना है फॉर्म, किन बातों का ध्यान रखना है, क्या गलती नहीं करनी है ताकि आपका फॉर्म में कोई मिस्टेक ना हो और रिजेक्ट ना हो। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि फॉर्म आपका रिजेक्ट हो जाता है और उसके बाद आप कुछ कर नहीं सकते, ठीक है। अगर रिजेक्ट हो गया तो फिर हो गया, अगली बार वहाँ पे आप कुछ नहीं कर पाओगे, चाहे आप जिससे कितना भी पूछ लो कि कोई ऑप्शन है क्या, कोई ऑप्शन नहीं रहता। तो आपको पता है सीजीएल का नोटिफिकेशन 17 सितंबर को आया था, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है उसी दिन से स्टार्ट हो गई थी और जो लास्ट डेट है फॉर्म फिलिंग की वो है 8 अक्टूबर, ठीक है, यानी कि पूरे 20 डेज़ का टाइम है। और लेकिन अभी अब टाइम आपके पास नहीं बचा है क्योंकि 4-5 दिन ऑलरेडी हो चुके हैं और दिसंबर में आपका एग्ज़ाम होने जा रहा है। फोटोग्राफ आपकी होनी चाहिए 20 से ट्वेंटी, ट्वेंटी से 50 के बी के बीच में, जो इमेज साइज होनी चाहिए, और जिसकी विड्थ होनी चाहिए 3.5 सेंटीमीटर और हाइट होनी चाहिए आप अप्रॉक्सीमेटली 4.5 सेंटीमीटर, ये आपकी इमेज साइज होनी चाहिए, ठीक है। और जो आपका सिग्नेचर होना चाहिए वो वाइट स्क्रीन पे होना चाहिए, ब्लैक इंक से, ठीक है। वाइट पे आपको ब्लैक इंक से सिग्नेचर आपका होना चाहिए, इन सारी चीज़ों का ध्यान रखिएगा। और सिग्नेचर की साइज़ होनी चाहिए 10 टू 20 के बी की, ठीक है। तो ये आपको फ़ोटो अपनी रिसाइज करके रखना है, आपको ऑप्शन मिल जाएगा गूगल में। और चलिए तो देखते हैं कि कैसे आपको फॉर्म फिल करना है, ठीक है, किन बातों का ध्यान रखना है। तो चलिए यहाँ पे मैं स्क्रीन शेयर करके आप सभी को बताता हूँ कि फॉर्म आपको कैसे फिल करना है। तो अगर आप जाएंगे S S C dot N I C dot in की वेबसाइट में, तो यहाँ अगर आप न्यू यूज़र हैं, मैं आपको दोनों बताऊंगा, न्यू यूज़र का भी और नॉर्मल यूज़र का भी। न्यू यूज़र हैं अगर आप, तो यहाँ पे रजिस्टर नाउ में क्लिक करेंगे, जहाँ पे आपको बेसिक डिटेल्स फिल करनी होंगी। यहाँ पे जैसे बोला है कि डू यू हैव आधार, तो आप अपना यहाँ पे आधार नंबर डालिए, जो भी आपका आधार नंबर है वो अपना आधार नंबर आप यहाँ पे डाल दीजिए। इसके बाद आपका पूछेगा नाम, तो नाम आपको डालना है। मान लीजिए मेरा नाम सौरभ है, तो मैंने अपना नाम क्या डाल दिया यहाँ पे, सौरभ, यहाँ पे अपना नाम डाल दिया, ठीक है। ऊपर में चलते हैं, ये सौरभ आपका नाम आ गया। वेरीफाई कर लीजिए, तो यहाँ पे आपका आ, जैसे सौरभ है, सौरभ सिंह की जगह आप कुछ भी डाल दीजिए। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कि वेरीफाई कर लेते हैं, तो सौरभ सिंह यहाँ पे भी डाल देता हूँ, ठीक है। मेरा नाम सौरभ है तो सौरभ सिंह आपका नाम डाल देता हूँ। Have you ever change name, तो मैंने कभी अपना नाम नहीं बदला। अगर आपने नाम बदला तो चेंज नेम भी लिखना पड़ेगा। फादर नेम अगर लिखना है तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ राकेश सिंह, ठीक है, मैंने अपने पापा का नाम डाल दिया। और यहाँ पे आपको करना है वेरीफाई राकेश सिंह के नाम से, ठीक है, मैंने वेरीफाई कर दिया। रत्न प्रभा है मेरी मम्मी का नाम, वो आपको यहाँ पे डालना है मदर सेक्शन वाले में, यहाँ पे भी आप उस चीज़ को वेरीफाई कर दीजिए, ठीक है। ये मैंने डाल दिया अपनी मदर का नाम। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालना है, तो डेट ऑफ बर्थ है तो मेरी मान लीजिए यहाँ पे जैसे सितंबर 2022, तो 2022 की जगह मेरा जो डेट ऑफ बर्थ है थोड़ा सा पीछे जाएंगे और मैं यहाँ पे डाल देता हूँ जो है आपका 1996, अक्टूबर और आपका चार अक्टूबर, ठीक है, चार अक्टूबर 1996। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपकी फिर से वेरीफाई करनी है, तो फिर से आप यहाँ पे डेट सेलेक्ट कर लेंगे। सिंपल सा डेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा 1996 अक्टूबर 4, ठीक है, ये आपने वेरीफाई कर दिया। फिर आपका एजुकेशन बोर्ड है, तो मेरा बोर्ड जो है वो सीबीएसई बोर्ड था, तो central board of secondary education. और एजुकेशन बोर्ड फिर से आप डाल दीजिए, जो भी जहाँ से बिहार से है तो बिहार डाल दीजिए, यूपी से है तो यूपी बोर्ड डाल दीजिए। रोल नंबर डाल दीजिए अपना। तो आपका जैसे रोल नंबर कुछ भी है, मैं बस आपको बता देता हूँ कि मान लीजिए रोल नंबर है सिक्स डिजिट का सबका होता है, ठीक है, तो one two zero zero two one six ये आपका रोल नंबर हो गया, ठीक है। तो ये मेरा मान लीजिए यहाँ पे रोल नंबर हो गया आपका, और रोल नंबर आपका सेम होना चाहिए one two zero two one six यहाँ पे रोल नंबर अपना डाल दीजिए, ठीक है। आपको कहाँ का डालना है, टेंथ क्लास का। देखिए मैट्रिकुलेशन टेंथ क्लास लेवल आपको यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद आपको बोला ईयर ऑफ पासिंग, तो किस साल आपने टेंथ पास किया, तो जो मैंने टेंथ पास किया था वो किया था मैंने 2016 में, ठीक है। तो 2016 मैंने डाल दिया टेंथ, सॉरी 2012, माफ़ करिएगा, 2012 में टेंथ पास किया। फिर ईयर ऑफ पासिंग फिर से आप यहाँ पे देख लेना, गलती ना हो, ठीक है, ईयर ऑफ पासिंग में गलती ना हो। जेंडर आपको डाल देना है, हर चीज़ को वेरीफाई करना है, हर चीज़ को दो बार वेरीफाई आपको करना है, सारी डिटेल आ, पहले सही से फिल करना है और डिटेल वेरीफाई अपनी करती रहना है, ठीक है, वेरीफाई उसको करते रहना है। लेवल ऑफ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो आप अभी तक कहाँ पढ़े हैं, तो भाई सीजीएल का फॉर्म भर रहे हैं तो ग्रेजुएशन तो कंप्लीट होना ही चाहिए, तो एटलीस्ट ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट होना चाहिए। यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए, और मैंने अपना यहाँ पे एक नंबर डाल दिया, यहाँ पे भी आप मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, और ये मैंने आपने मोबाइल नंबर डाल दिया। अच्छा, मेरा नंबर बोल रहा है कि ऑलरेडी एग्जिस्ट है, ठीक है, तो यहाँ पे मेरा नंबर ऑलरेडी एग्जिस्ट बता रहा है, तो कोई नहीं, आप भर करके देख लेना अपना नंबर, ठीक है। यहाँ पे जो भी नंबर है वो नंबर आप यहाँ पे फिल करके देख लेना। यहाँ पे ये नंबर ऑलरेडी यूज़ कर चुका हूँ, तो ये नंबर आपको ऑलरेडी यहाँ पे एग्जिस्ट दिखा रहा है, आपको नया नंबर यूज़ करना है, और ईमेल आईडी भी आपको नया यूज़ करना है, ठीक है। और उसके बाद वेरीफाई कराना है, और जिस जो भी आपका स्टेट है वो स्टेट सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से। मध्य प्रदेश है तो मध्य प्रदेश, यूपी है तो यूपी, बिहार, असम, अरुणाचल, पूरे स्टेट्स के नाम है, आप यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा। और इसके बाद फिर आप सेव करेंगे तो इसके बाद पूरा आपका जो फॉर्म है आपका सेव हो जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिक डिटेल्स में भरना है, और एडिशनल और कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आपको आपका कैटेगरी वगैरह का ऑप्शन आएगा, तो सही से ई डब्ल्यू एस, ओ बी सी और एस सी एस टी ये सारी चीज़ें आपको भरनी है एडिशनल कॉन्टैक्ट डिटेल्स में, ठीक है। और एडिशनल कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आपसे ये पूछा जाएगा कि क्या आप जे एस ओ के लिए देना चाहते हैं पेपर, तो आप वहाँ पे यस कर दीजिएगा। और पूछेगा जे एस ओ की क्वालिफिकेशन, तो अगर आपने ट्वेल्थ क्लास में मैथ्स सब्जेक्ट ली थी तो आप जे एस ओ का क्वालिफिकेशन भी वहाँ पे यस करके और आगे प्रोसीड कर दीजिएगा। इसके बाद फिर ऑप्शन आएगा आपके पास फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करने का, ठीक है। तो ऑलरेडी मेरे पास कोई नया यूज़र थे नहीं कि मैं नई पूरी बेसिक डिटेल फिल करके दिखाऊं, सारे जो भी थे आ, मोबाइल नंबर और आधार कार्ड वो ऑलरेडी आपके लिंक्ड हैं।
SSC से। तो मैं आपको डायरेक्ट बताता हूँ कि अगर आपने SSC से ऑलरेडी अपना पहले रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो आप कैसे वहाँ पे फॉर्म फिल करेंगे, ठीक है। आपकी इमेज कैसी होनी चाहिए और आपका सिग्नेचर कैसा होना चाहिए, मेन आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है और वो चीज़ मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। जैसे ये जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन अपना रजिस्टर्ड रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डालेंगे और अपना पासवर्ड डालेंगे तो आपके सामने ऑलरेडी आप खुल जाओगे। और जैसे मैंने यहाँ पे एक खोल दिया तो ये आपकी अजय सोनी के नाम से यहाँ पे आपका जो है आपका पोर्टल खुल गया SSC वेबसाइट में। अब देखिए यहाँ पे लिखा है कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन 2022, यहाँ पे लिखा है अप्लाई। जैसे नीचे में आएंगे तो अप्लाई करना है आपको। अप्लाई करने के बाद यहाँ पे आपसे पूरा जो भी आप डिटेल यहाँ पे फिल किए थे, बेसिक डिटेल में जो भी आप चीज़ें फिल किए थे, ये सेव हो जाएगा और ये आपको कुछ इस प्रकार से दिखेगा। सारी चीज़ें आपकी ऑलरेडी फिल्ड हैं। एडिशनल डिटेल्स जो मैंने यहाँ पे बताया था, एडिशनल और कॉन्टैक्ट डिटेल्स, उस सब में आपको ये कैटेगरी वगैरह का ऑप्शन आएगा, सिटीजन का ऑप्शन आएगा, है ना, और डिसेबिलिटी वगैरह का मार्क्स पूछेगा, कोई विजिबल आइडेंटिफिकेशन है उसका मार्क्स पूछेगा, टेंथ और ट्वेल्थ क्लास का ये सब का आपसे ईयर ऑफ पासिंग पूछेगा, आपसे रोल नंबर पूछेगा। अब देखिए यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे एक्स्ट्रा क्या पूछेगा आपसे, एक्स्ट्रा पूछेगा आपसे एग्जाम सेंटर क्या चाहते हो, तो कहाँ आपको एग्जाम देना है। तो मान लीजिए आपको दिल्ली में एग्जाम देना है तो आप यहाँ पे एन आर रीजन लो। एन आर रीजन में क्या आता है आपका, आ, जो है दिल्ली आता है, तो एन आर रीजन में आपको दिल्ली मिलेगा, तो ये एन आर रीजन में दिल्ली आपने भर दिया। उसके अलावा और उसके अलावा अगर कहीं भरना है, उसके अलावा कहीं भरना है दिल्ली के पास में, तो दिल्ली के पास में क्या है एन आर रीजन में, तो बाकी बाकी शहर भर दीजिए, देहरादून डाल दीजिए, सेंटर नंबर थ्री में मान लीजिए आपने अजमेर डाल दिया, ठीक है, अजमेर डाल दिया, ठीक है। आपको दिल्ली मिल जाएगा, इतना दूर दूर टेंशन नहीं लेना, आपको दिल्ली मिल जाएगा, जो पहला सेंटर आप डालते हो वही मिल जाता है। फिर यहाँ पे बोलेगा आपसे कि क्या आप whether you are an ex serviceman, तो अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यस करेंगे, मैं नो कर देता हूँ। फिर इसके बाद नीचे जाएंगे तो कुछ भी आपसे नहीं पूछेगा, ठीक है। यहाँ पे बोला है आपसे आ, एक ऑप्शन आपसे यहाँ पे मांगा है कि are you also applying for the post of junior statistical officer, तो आपको यस करना है। आप जेएसओ के लिए अगर अप्लाई करना चाहते हो तो यस करो। फिर बोलेगा क्या आपके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर की, तो आपको यस करना है। आप एज रिलैक्सेशन देख रहे हो तो यस करो, अगर नहीं देख रहे हो तो नो कर दो। हाईएस्ट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपकी क्या है, आपने बीएससी, बीकॉम, बीएड, एलएलबी क्या किया है, तो मान लीजिए कि मैंने अगर किया है बीएससी ऑनर्स, तो मैं डाल दिया बीएससी ऑनर्स और मैंने ग्रेजुएशन मेरा कंप्लीट हो चुका है, ये ग्रेजुएशन लेवल डिग्री है। पूछेगा स्टेटस, तो अपीयरिंग और पास्ड, तो आप पास्ड फिल करेंगे, क्योंकि आप अगर अपीयरिंग है तो आप अगर अपीयरिंग फिल करते हैं तो 8 अक्टूबर से पहले आपकी मार्कशीट आ जानी चाहिए। अगर 8 अक्टूबर से पहले आपकी मार्कशीट नहीं आई है तो फिर आपको बाद में वहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में निकाल दिया जाएगा। जो पासिंग ईयर है मेरा मान लीजिए 2018 है तो मैंने डाल दिया। आपको बताना है कि कौन से स्टेट से आपने किया, स्टेट आपको वो फिल करना है जहाँ से आपने ग्रेजुएशन किया, उत्तर प्रदेश। कहाँ से किया, तो मैंने किया बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से, तो अपने यूनिवर्सिटी का नाम आएगा सबका, आप यहाँ पे डालना है। मैं डाल देता हूँ बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। यहाँ पे रोल नंबर पूछा है, रोल नंबर डाल दिया मैंने, परसेंटेज डाल दिया 77.6, ठीक है। अब बोला है कि क्या आप अपना इंफॉर्मेशन डीओपीटी को देना चाहते हैं अदर जॉब इंफॉर्मेशन के लिए, तो आप यस कर दो। अगर कोई जॉब्स वगैरह और भी आएंगी तो आपके पास उनका मैसेज या नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है। तो आपने सब कुछ डाल दिया। अब यहाँ पे आएगा फोटो और सिग्नेचर का ऑप्शन, तो फोटो आपको कैसे डालनी है, जो चूज करनी है फाइल वो कैसे करनी है, वो मैं आपको फोटो दिखाता हूँ। जैसे ये मेरी फोटो है, ये देखो, ये आपके सामने फोटो आ गई। फोटो स्पेशली आपको ध्यान रखना है, मैं जूम करके दिखा देता हूँ फोटो आपको कैसे डालना है। देखो फोटो में फेस क्लियरली विजिबल होना चाहिए, कोई भी चश्मा आपकी आंख में नहीं होना चाहिए, चश्मा आंख में नहीं होना चाहिए, आपके दोनों कान आपके दिखने चाहिए, ठीक है। तो देखो फोटो और पीछे का बैकग्राउंड कैसे सफ़ेद होना चाहिए, यानी फोटो आपकी क्लियर होनी चाहिए जैसी भी वो फोटो है। फिर इसके बाद साइन सिग्नेचर आपको डालना है, तो सिग्नेचर आप यहाँ पे डालोगे। तो चलिए मैं सिग्नेचर निकाल लेता हूँ यहाँ से। यहाँ पे देखिए ये है साइन, ठीक है। यहाँ पे सिग्नेचर देखो, ब्लैक इंक से सिग्नेचर है और व्हाइट बैकग्राउंड में है, ठीक है। और इसकी फाइल साइज क्या है, फाइल साइज जो है सिग्नेचर की, ये आपकी 10 से 20 केबी के बीच में होनी चाहिए, ठीक है, 10 से 20 केबी के बीच में होनी चाहिए। और जो आपका इमेज साइज है वो 3.5 से 4.5 सेंटीमीटर के लगभग बराबर होनी चाहिए। फिर बोला है कि क्या ये फोटोग्राफ 17 जून 2022 के बाद ली गई है, तो बिल्कुल ये फोटो 17 जून 2022 के बाद ली गई है, तो यस कर देंगे, ठीक है। आपको यस ही करना है, ठीक है, नो मत कर दीजिएगा। जो भी फोटो है अगर नहीं भी ली गई है तो भी यस करिएगा, क्योंकि फोटो आपका स्पेशली मांगा है कि 17 जून 2022 के बाद की फोटो चाहिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे लास्ट में आपसे डिक्लेरेशन मांगेगा, तो आप I agree कर दो। जो कैप्चा डाला है वो कैप्चा आप यहाँ पे फुल करेंगे, JWIPP, ये कैप्चा डाल के आप प्रीव्यू कर देंगे, तो प्रीव्यू में आपको पूरा फाइनल आ जाएगा कि आपका कैसा प्रोफार्मा दिख रहा है, कैसे आपने जो फॉर्म फिल किया है वो कैसे विजिबल है। और इसके बाद आपके सामने पेमेंट गेटवे आपका खुल के आ जाएगा, सीधे सीधे आपके सामने पेमेंट गेटवे खुल के आ जाएगा। तो ये मैंने एक स्टूडेंट की आईडी यूज़ की है, इसलिए मैं यहाँ पे फाइनल आगे प्रोसीड नहीं करूंगा। बस मैं आपको बता रहा हूँ, ये सब फिल करने के बाद जैसे ही आप प्रीव्यू में क्लिक करोगे तो पूरा प्रीव्यू आपके सामने आएगा। आप उसको सेव कर देना, सेव के बाद सीधे पेमेंट का ऑप्शन आएगा, हंड्रेड रुपीज़ आपको फीस देनी है और इसके बाद फिर आपका फॉर्म वहाँ पे फिलअप कंप्लीट हो जाएगा, फॉर्म फिलिंग की प्रोसेस आपकी कंप्लीट हो जाएगी। तो ये पूरी एक कंप्लीट फॉर्म फिलिंग प्रोसेस थी आप सभी के सामने, और उम्मीद करता हूँ सभी को पसंद आया होगा। जल्दी जल्दी फॉर्म फिल कर लो, सिर्फ फोटोग्राफ और सिग्नेचर पे ध्यान देना है आपको, ठीक है। चलिए, और आप सभी लोग SSC CGL की तैयारी भी कर रहे होंगे, तो Oliveboard जो कि सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म है अपने मॉक टेस्ट और कोर्सेज के लिए। तो इन्होंने अपना लेटेस्ट पैटर्न का, लेटेस्ट पैटर्न जो आपका 2022 का है SSC CGL का, उसके मॉक्स ऑलरेडी लॉन्च कर दिए हैं, ठीक है। तो ये मॉक्स लॉन्च्ड हैं और आपको न्यू पैटर्न पे मॉक्स सॉल्व करने हैं, तो आप ये न्यू पैटर्न पे मॉक्स सॉल्व कर सकते हो। आपको परचेज करना पड़ेगा SSC super elite. SSC super elite एक ऐसा पैकेज है Oliveboard का जहां पे सारे ssc के मॉक्स और सारे कोर्सेज मिलते हैं, जिसमें जो लेटेस्ट पैटर्न का आपका फाउंडेशन बैच है SSC CGL 2022 का, जहां पे एकदम basic to advance level preparation basic से करवाई जाएगी, ये भी आपको सुपर एलीट में मिलेगा। ये सारे फैकल्टीज आपको वहाँ पे पढ़ाने वाले हैं और यहाँ पे आप सौरभ कोड से SSC सुपर एलीट में 35% के डिस्काउंट के साथ मैक्सिमम डिस्काउंट, जितना भी पॉसिबल डिस्काउंट है आपको मिलेगा कोड सौरभ से, जितना भी मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट है आप ले सकते हैं केवल ये SSC सुपर एलीट 909 में। तो आप इसे प्रेफर करिए और अपनी तैयारी करिए। इसके अलावा Oliveboard का FCI AG3 का बैच लॉन्च है डिपो और जनरल पोस्ट के लिए। इसमें भी आप सौरभ कोड से मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं, जितना भी ज़्यादा संभव होगा। 40 की जगह और 5% एक्स्ट्रा, 45% का डिस्काउंट, और आप फेज 1 और फेज 2 की कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं Oliveboard के साथ में। तो वीडियो लाइक जरूर करिएगा, कमेंट करके बताइए वीडियो कैसी लगी। कोई डाउट हो तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। शेयर करिए वीडियो को, नए हैं तो सब्सक्राइब करिए चैनल और प्रेस करिए बेल आइकन ताकि आपके पास ऐसी वीडियोस की नोटिफिकेशन आती रहे। मिलेंगे अगली वीडियो में, ख्याल रखिएगा, take care, bye bye, have a nice day guys.